Today we are starting a new chapter, Projectiles of Dynamics. It's your first article. See, motion of projectile. A particle of mass m, आपके पास कोई भी पार्टिकल है जिसका मास आपको क्या गिवन आउट है, m, is projected in a vertical plane. कहाँ प्रोजेक्ट करता है वो? किसी वर्टिकल प्लेन पर, through the point of projection, जिसकी वेलोसिटी आपके पास क्या काम करती है, यू। आप किसी भी पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर रहे हो, सो कंडीशन ऑफ प्रोजेक्टाइल आपके पास क्या होती है कि मैंने ये इनिशियल एक्सिस ले ली, किसी हॉरिजॉन्टल के अलोंग हम क्या करते हैं, स्टैंड करते हैं जहाँ से हम पार्टिकल को प्रोजेक्ट करेंगे, और वो किस डायरेक्शन में आपके पास उसको प्रोजेक्ट करता है, वर्टिकल प्लेन में। सो मैंने ये एक वाई एक्सिस ले ली, ये आपके पास एक्स एक्सिस है और यहाँ आपके पास क्या है, वाई एक्सिस है। <clears throat> ये मेरे पास ओरिजन है, ओ मैंने जिसको नाम दिया है। आपके पास उसने एक कंडीशन और आपको गिवन आउट की है कि आप जो पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन है वहाँ कौन सी वेलोसिटी आपके पास काम करती है, you. It means अगर मैं पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर रही हूँ और उसकी डायरेक्शन आपके पास ये काम करती है, तो यहाँ आपके पास इनिशियल वेलोसिटी क्या काम कर रही है, you. It means ये वेलोसिटी आपके पास क्या होगी, यू होगी। सेकंड कंडीशन वो क्या कहता है, in a direction making an angle alpha, वो इनिशियल एक्सिस के साथ कितने का एंगल बनाता है, अल्फा का, विद द हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल के साथ कितने का एंगल बनाता है, अल्फा का। आपको फाइंड आउट करना है motion and both path describe, motion भी और आपको पाथ भी उसका डिस्क्राइब करना है। देखो आपके पास जो प्रोजेक्शन, आपने किसी भी पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया है उसकी डायरेक्शन आपके पास वर्टिकल है, यू उसकी इनिशियल वेलोसिटी है। तो मैंने ये उसका ओरिजिन ले लिया। अब आपके पास यू वेलोसिटी के अलोंग यहाँ दो वेलोसिटीज़ के कंपोनेंट बनते हैं। एक आपके पास आएगा you cos alpha, जो हम बात करेंगे किसके अलोंग, एक्स एक्सिस के। सेकंड कंडीशन आपके पास क्या होगी, you sine alpha, जो किसके अलोंग होगा, वाई एक्सिस के अलोंग होगा। मान लीजिए आफ्टर टी टाइमिंग पे मेरे पास जो भी पार्टिकल आपके पास है उसकी पोजीशन ये है, ये अगर उसकी पोजीशन है तो इसके अलोंग आपके पास कोई इनिशियल एक्सिस काम करेगी, एक्स एक्सिस, और उसके अलोंग आपके पास कोई वाई एक्सिस कंपोनेंट भी काम करेगा। It means अगर ये उसकी डायरेक्शन है तो ये पार्टिकल इस डायरेक्शन के अलोंग, या फिर ये कहिए कि अगर उसकी पोजीशन ये तो यहाँ भी कोई ना कोई वेलोसिटी आपके पास काम करेगी। मैंने क्या ले लिया कि ये इस डायरेक्शन के साथ कितने का एंगल बनाता है, थीटा का एंगल बनाता है। सेकंड चीज़ ये कि अगर आप पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर रहे हो और उसकी पोजीशन आपके पास ये है तो उसका वेट की जो डायरेक्शन होगी वो कौन सी होगी, डाउनवर्ड होगी।
आपके वेलोसिटीज़ के दो कंपोनेंट आते हैं, एक होता है d x by d t और सेकंड कंपोनेंट आपके पास होता है d y by d t. ये दो कंपोनेंट हम लेते हैं। अब आपके पास जो गिवन पार्टिकल है उसका मास क्या है, एम है। और अगर मैं आपसे कहूँ कि ये दोनों कंपोनेंट वेलोसिटी के हैं तो एक्सेलरेशन के कंपोनेंट आपके पास क्या होंगे, d two x over d t square और सेकंड कंडीशन आपके पास क्या होगी, d two y by d t square. अब अगर आप देखो तो मेरे पास अगर पार्टिकल की डायरेक्शन ये है तो आपके पास जो वेट होगा उसकी डायरेक्शन कहाँ होगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगी। It means इस डायरेक्शन के वाई जो है उसकी डायरेक्शन ये होती है, बट वेट जो है वो ये डायरेक्शन में काम कर रहा है वर्टिकली, बट डायरेक्शन उसकी कौन सी है, डाउनवर्ड है। It means आपके पास वाई कंपोनेंट के अलोंग जो एक्सेलरेशन है वहाँ जो एम जी होगा वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। सो एम आपके पास उसका मास है, d two y by d t square equals to minus m g. और दूसरी कंडीशन आपके पास ये है, जो पार्टिकल का वेट है उसकी डायरेक्शन आपके पास वर्टिकली डाउनवर्ड है, हॉरिजॉन्टली तो नहीं है ना। उस केस में अलोंग एक्स एक्सिस कंपोनेंट आपके पास क्या होगा, m d two x over d t square equals to zero. It means आपने यहाँ दो कंडीशन फाइंड आउट की है, d two x over d t square equals to zero और सेकंड कंडीशन अगर मैं देखूँ तो so d two y by d t square equals to minus g. Okay, अब ये दोनों आपके पास फंक्शन किसके हैं, ठीक है, integrate both the terms. So d x by d t equals to ये क्या होगा, कोई भी कांस्टेंट फॉर्म करेगा, और d y by d t equals to minus g t plus c. Again अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूं तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स इक्वल्स टू ये क्या है, सी वन है, आपके पास कोई भी कांस्टेंट वैल्यू आपको देगा, ठीक है। यहाँ से अगर आप इसको इंटीग्रेट करते हो तो मेरे पास जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, सी वन को सी वन एक्स जो वो आपके पास होगा C one t plus C two मैंने यहाँ ले लिया, सो सी थ्री। और अगर मैं d y by d t की वैल्यू आपको फाइंड आउट करने को कहूँ तो वैल्यू क्या आ जाएगी, g integrate again it, so y value क्या हो जाएगा, minus g t square by two plus c two t plus c four. Okay, अब आप देखो यहाँ पर मेरे पास दो कंपोनेंट काम करते हैं। अगर मैं वेलोसिटीज़ की बात करूँ तो एक कंपोनेंट आपके पास क्या है, d x by d t, और सेकंड कंपोनेंट मेरे पास क्या है, d y by d t. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि पार्टिकल की जो पोजीशन है ना वो इनिशियली है, उस केस में टी कंपोनेंट आपके पास क्या होगा, ज़ीरो होगा। टी कंपोनेंट की वैल्यू मेरे पास क्या होगी, ज़ीरो होगी। और अलोंग एक्स एक्सिस आपके पास ये कंपोनेंट काम करता है, यहाँ अलोंग एक्स एक्सिस कौन है, Cos alpha. It means d x by d t आपके पास क्या फॉर्म करता है, you cos alpha, और ये आपके पास है क्या, सी वन। और सेम कंडीशन अगर मैं आपसे d y by d t की बात करूं तो वो कंपोनेंट आपके पास क्या होता है, you sine alpha, और इसकी जो कंडीशन है वो आपके पास क्या है, सी टू। दोनों वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करेंगे, सो एक्स की वैल्यू मेरे पास क्या आई, C one u cos alpha plus C three, और वाई कंपोनेंट की अगर हम बात करें वो आपके पास क्या है, सी टू, तो उसकी वैल्यू आपके पास क्या हो गई, minus g t square by two plus C two की वैल्यू आपके पास क्या है, u sine alpha t plus C four. अब अगर हम इनिशियल कंडीशन की बात करें एज आ ओरिजिन, तो वहाँ आपके पास टी कंपोनेंट क्या होगा, ज़ीरो। टी कंपोनेंट ज़ीरो, तो वहाँ एक्स और वाई दोनों कंपोनेंट भी आपके पास क्या रहेंगे, ज़ीरो रहेंगे। आप दोनों वैल्यूज़ को यहाँ सब्सटीट्यूट कीजिए। अगर टी ज़ीरो है उस कंडीशन में टी टाइमिंग ज़ीरो रहेगा इनिशियली, आपने प्रोजेक्ट ही नहीं किया उसको, और एक्स कंपोनेंट भी आपके पास क्या रहेगा, zero. If you substitute here t equals to zero and x equals to zero, then C three is also zero. C three की वैल्यू भी आपके पास क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। ये टी है sine alpha cos alpha t. Now substitute here t equals to 0 and y equals to 0. So इस केस में भी आपके पास t 0 0 into t u sin alpha, यहाँ 0 सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, 0। सी फोर की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, 0। It means you have a two components, one is x equals to c one u, C one की वैल्यू तो हमारे पास क्या है, u cos alpha. So x की वैल्यू आपके पास क्या हो गई, u cos alpha t, और सी थ्री कंपोनेंट आपके पास क्या है, ज़ीरो। सेम कंडीशन से हम y को फाइंड आउट करेंगे तो y की वैल्यू आपके पास क्या है, t u sine alpha minus one by two g t square, और सी थ्री और सी फोर की जो वैल्यू है वो आपके पास क्या है, वन। सी थ्री और सी कंपोनेंट दोनों आपके पास क्या है, ज़ीरो है। सो एक्स की value u cos alpha t, y की value minus g t square by two plus t u sine alpha, और सी फोर की वैल्यू आपके पास क्या है, ज़ीरो। तो मेरे पास यहाँ दो कंपोनेंट आ गए, ये आपके पास एक्स और ये आपके पास क्या है, वाई। मैंने क्या किया, यहाँ से वैल्यू फाइंड आउट की है टी की। सो आपके पास यहाँ से टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, x over u cos alpha.
आप ये वैल्यू को यहाँ सब्सिट्यूट करिए। So y equals to t की वैल्यू क्या है, x by u cos alpha u sine alpha minus one by two g t का स्क्वायर करेंगे, so x square over u square cos square alpha. यहाँ से आपके पास u से u cancel हो गया, so u sine by cos is tangent alpha minus one by two g x square by u square cos square alpha. अब ये जो इक्वेशन है वो मेरे पास क्या है, equation of trajectory. Given equation is equation of trajectory, equation of trajectory. ठीक है, अब सेकंड कंडीशन देखो, आपके पास ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री हुआ, हमें क्या फाइंड आउट करना है, latus rectum, vertex, focus, axis, equation of axis भी आपको फाइंड आउट करनी है, और क्या फाइंड आउट करना है आपको, डायरेक्ट्रिक्स। सो ये सारे कंपोनेंट आपको फाइंड आउट करने होंगे। अब फर्स्ट जो आपके पास इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री है वो क्या है, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री हमने क्या फाइंड आउट की है, y equals to x tan alpha minus one by two g x square over u square cos square alpha. क्या किया मैंने, गिवन इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया two u square cos square alpha over g. ठीक है, गिवन इक्वेशन को मैंने मल्टीप्लाई किया two u square cos square alpha g. आप मल्टीप्लाई कीजिए, मेरे पास क्या वैल्यू आएगी, y into two u square cos square alpha by g equals to x two u square cos square alpha by g tangent alpha minus one by two g x square over u square cos square alpha. और ये किससे मल्टीप्लाई किया है, two u square cos square alpha by g. आपके पास क्या वैल्यू आ गई, y into two u square cos square alpha by g equals to X two u square cos square alpha by g. Ten है, इसको मैंने कैसे ओपन किया, sine alpha by cos alpha minus one, two से टू कैंसिल, यू स्क्वायर से यू स्क्वायर, कोस स्क्वायर से कोस स्क्वायर, जी स्क्वायर से g square, so minus x square, एक कोस से आपके पास यहाँ कोस कैंसिल हो जाए। एक्स स्क्वायर को मैं इधर ले आई, सो एक्स स्क्वायर इस कंपोनेंट को भी हम इधर ले आए, क्या वैल्यू आ गई टू एक्स, टू मैंने बाहर रखा, u square cos alpha sine alpha over g. Okay, किसके इक्वल हुआ two u square, two u square cos square alpha by g into y. अब आप अगर इस इक्वेशन को देखो तो आपके पास ए स्क्वायर है, टू ए है, तो ये वैल्यू आपके पास क्या हुई, बी हुई। मैंने क्या किया, बी स्क्वायर को ऐड किया और उसी टर्म को मैंने क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। आपके पास बी की वैल्यू ये है, सो बी स्क्वायर को हम ऐड करेंगे और उसी टर्म को मैंने क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। U square cos alpha sine alpha by g, u square आपके पास इसका स्क्वायर होगा, मैंने उस टर्म को क्या किया, ऐड किया और उसी टर्म का इसका स्क्वायर करेंगे, so four cos square alpha sine square alpha over g square, और इसी टर्म को मैंने क्या किया, सब्ट्रैक्ट, तो इसको वहाँ लिख दिया two u square cos square alpha by g into y, और क्या किया है हमने, ऐड किया है u square u four cos square alpha sine square alpha over g square. अब ये देखो a square two a b plus b square, so ये वैल्यू क्या फॉर्म करेगी, x minus a whole square, x minus b whole square, और बी की वैल्यू क्या थी, u square cos alpha sine alpha over g whole square, और यहाँ जो टर्म है वो आपके पास एज इट इज़ रहेगी। क्या वैल्यू है मेरे पास, एक ये देखो आपके पास यहाँ क्या है, two u square cos square alpha by g, u four cos square alpha sine square alpha by g square. तो मैंने क्या किया, u square cos square alpha को कॉमन लिया, बाय आपके पास यहाँ क्या है जी, जी भी मैंने कॉमन लिया, यहाँ टू है सो टू भी मैंने कॉमन ले लिया। इट मीन्स मैंने क्या वैल्यू को कॉमन लिया आपके पास, यू, ये वाई उधर जाएगा तो ये वैल्यू नेगेटिव होगी, सो ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है। क्या कॉमन ले लिया, minus two u square cos square alpha by g, जो कोफिशिएंट ऑफ वाई वो कंप्लीट टर्म मैंने कॉमन ले ली। बट आप यहाँ देखो, यहाँ यू स्क्वायर कॉमन ले सकते हो, अंदर क्या रहेगा, u square cos square common लिया सो साइन स्क्वायर रहेगा, यहाँ टू है, यहाँ टू नहीं है, सो टू आपके पास डिवाइड में होगा। और एक जी कॉमा ले ली तो यहाँ वैल्यू क्या आ जाएगी? जी। इट मीन्स मेरे पास क्या वैल्यू आई है? Minus two u square cos square alpha हमने बाहर ले लिया ओवर जी वाई का जो कोफिशिएंट था वो कंप्लीट टर्म बाहर आई है। सो माइनस यू स्क्वायर क्योंकि यू की पावर आपके पास क्या था? फोर। साइन स्क्वायर अल्फ़ा आपके पास as it is g square था तो एक जी एज इट इज़ और टू हमने कॉमन लिया था तो ये टू यहाँ आ गया। अब अगर आप इसको देखो तो ये कुछ ऐसे फॉर्म कर रहा है, x minus a whole square equals to L y minus b. अब ये आपके पास फॉर्म करता है पैराबोला जो किसके पैरेलल है आपके पास ओ वाई। इनिशियल ये एक्स एक्सिस होती है, ये आपके पास वाई एक्सिस जो किसके पैरेलल है आपके पास इस वाई के पैरेलल है। ये इक्वेशन ऑफ पैराबोला। अब इजीली आपको पता है कि इक्वेशन ऑफ पैराबोला में अगर मैं आपसे कहूँ कि आप वर्टेक्स बताइए तो उसके वर्टेक्स आपके पास क्या होंगे? ए बी होंगे। वर्टेक्स क्या होंगे आपके पास? ए और ये कंपोनेंट बी। तो अगर आप यहाँ से देखो तो ए की वैल्यू मेरे पास क्या है ये, सो इट मीन्स आपके पास एब्सिसा क्या होगा? U square sine alpha cos alpha by g. और अगर मैं बी कंपोनेंट की बात करूँ जो आपके पास ऑर्डिनेट है उसकी वैल्यू मेरे पास क्या है? वाई माइनस बी है। सो बी की value u square sine square alpha by two g. तो दूसरा कंपोनेंट आपके पास u square sine square alpha by two g. ये क्या आ गए मेरे पास उसके वर्टेक्स आ गए। अब आपको पता है कि अगर मैं यहाँ लेटस रेक्टम की बात करूँ तो लेटस रेक्टम जो होता है वो आपके पास क्या होता है? Coefficient of y minus b. आपके पास ये नेगेटिव पैराबोला है इसलिए इसकी कंडीशन ये इसके पैरेलल होगा। अब लेट इसका जो कोफिशिएंट है वो आपके पास क्या होता है? लेटस रेक्टम। तो यहाँ से आपके पास लेटस रेक्टम की वैल्यू क्या आ गई? एल की वैल्यू मेरे पास क्या है? Two u square cos square alpha by g. ये लेटस रेक्टम हो गया। अब थर्ड कोऑर्डिनेट मुझे क्या फाइंड आउट करना है? फोकस। सो फोकस आपके पास क्या होता है? यहाँ अगर देखो तो ए कंपोनेंट ये है और बी कंपोनेंट मेरे पास ये है। सो, आपके पास फोकस के दो कोड्स होते हैं, एक होता है ए और जो सेकंड कोड होता है वो आपके पास क्या होता है? B minus L by four. अब आपके पास ए क्या होगा? जो इसका एब्सिसा होगा, वर्टेक्स का एब्सिसा आपके पास क्या है? You square. सो एक कोड आपके पास क्या हो गया? U square sine alpha cos alpha by g. और एक कंडीशन आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो, मैंने क्या किया, टू से मल्टीप्लाई किया और टू से ही उसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया two g. So two a sine sine a cos a आपके पास क्या फॉर्म करेगा, sine two alpha over two g. अब सेकंड कोड हम निकालेंगे, आपके पास क्या आता है, b minus L by four. B की वैल्यू मेरे पास क्या है, u square U square sine square alpha by two g minus L हमने क्या फाइंड आउट किया? लेटस रेक्टम आपके पास क्या है? Two u square cos square alpha by g और कंपोनेंट मेरे पास यहाँ क्या है? वन एल बाय फोर तो वो क्या हो गया आपके पास? B minus L by four ये लेटस रेक्टम की वैल्यू और ये क्या आ गया? वन बाय फोर तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया? यहाँ से आप इसके, इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे पास यहाँ दो कॉम देखो you square आपके पास है, वो मैंने बाहर ले लिया। यहाँ क्या है? Sine square minus cos square alpha. अंदर क्या रहा आपके पास? Sine square alpha minus cos square alpha. U square हमने कॉमन लिया, आपके पास इसकी वैल्यू क्या होगी? Sine square alpha minus two cos square alpha. ये क्या है आपके पास टू जी और यहाँ मेरे पास क्या है फोर जी है। अब आपके पास यहाँ इसका एलसीएम लेंगे तो वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी? Four. So two sine square alpha minus two cos square alpha over four g. Two component को हम बाहर ले लेंगे, क्या वैल्यू आ गई? टू you square, एक टर्म कैंसिल हो जाएगी, u square by two g sine square alpha minus cos square alpha. अब ये आपके पास आइडेंटिटी फॉर्म नहीं करता, कोस टू ए आपके पास थ्री आइडेंटिटीज को फॉर्म करते हैं। कोस टू ए अगर आपके पास है, इसकी फर्स्ट आइडेंटिटी होती है cos square A minus sine square A. Cos two की एक आइडेंटिटी आपके पास होती है cos square two cos square A minus one और थर्ड आइडेंटिटी होती है one minus two sine square A. ठीक है, सो मेरे पास यहाँ क्या फॉर्म करता है? Cos square A minus sine square A. इसकी आइडेंटिटी को यहाँ अप्लाई करेंगे, सो वैल्यू क्या आ गई? मैंने माइनस को कॉमन लिया, so cos square minus A square हो जाएगा u square by two g और इसकी वैल्यू क्या आ गई? कोस टू अल्फा। ठीक है, ये मेरे पास क्या आ गया? फोकस। फोकस का एक और आपके पास ऑर्डिनेट ये हो गया और एब्सिसा आपके पास ए है और उसकी वैल्यू मेरे पास यहाँ क्या है? U square sine two alpha by two g. ये क्या आ गया हमारे पास? फोकस आ गया। ठीक है, और एक कंडीशन और है आपके पास, जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ इसके कॉर्ड की, तो अगर आपके पास टू अल्फा की, अल्फा को अगर मैं सब्सिट्यूट करती हूँ यहाँ pi by four, it means pi by four substitute करते ही वैल्यू क्या हो जाएगी? कोस पाई बाय टू हो जाएगा। कोस पाई बाय टू आपके पास क्या फॉर्म करता है? जीरो। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। अगर आप यहाँ सब्सिट्यूट करते हो पाई बाय टू, तो ये वैल्यू क्या होगी? कोस पाई। कोस पाई पर वैल्यू क्या हो जाएगी?
Negative, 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 positive. तो डिपेंड करता है कि आप वैल्यू को क्या ले रहे हो, जो आपके पास वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग आपके पास सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, पॉजिटिव वैल्यू देगा कि नेगेटिव वैल्यू देगा। अब यहाँ आप ऐसी कोई वैल्यू लीजिए जिससे इसकी वैल्यू क्या हो जाए, उसका मैंने यहाँ सब्सिट्यूट कर दिया अल्फा की जगह पाई, पाई सब्सिट्यूट करते ही कोस टू पाई हो गया, कोस टू पाई पे वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉजिटिव, पॉजिटिव होते लेकिन बाहर क्या है, नेगेटिव। तो डिपेंड करता है कि कोस टू अल्फा आपके पास पाई बाय टू के इक्वल है, पाई बाय टू से बड़ा है या आपके पास पाई बाय टू से लेस होगा, उसके अकॉर्डिंग आपके पास इसकी वैल्यू पॉजिटिव होगी, नेगेटिव होगी, या फिर आपके पास ये क्या फॉर्म करेगा, ज़ीरो फॉर्म करेगा। क्योंकि पाई बाय फोर अगर आप यहाँ सब्सिट्यूट करते हो इसकी कंप्लीट वैल्यू आपके पास क्या फॉर्म कर जाएगी, कोस पाई बाय टू, और कोस पाई बाय टू पर उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, ज़ीरो। ठीक है, अब हम बात करते हैं आपके पास हमने फोकस फाइंड आउट किया, वर्टेक्स फाइंड आउट किए हैं, लेटस रेक्टम हमारे पास आ गई। अब बात करते हैं हम इक्वेशन ऑफ एक्सिस। तो इक्वेशन ऑफ एक्सिस हमारे पास क्या होती है, x minus a equals to zero. अब ए आपके पास क्या है, ये उसकी वैल्यू क्या है, u square cos alpha sine alpha by g. So equation मेरे पास क्या हो गई, x minus u square sine alpha cos alpha by g. अब बात करते हैं हम किसकी, डायरेक्ट्रिक्स की। तो इसकी वैल्यू मेरे पास क्या होती है, equation of directrix y equals to आपके पास जो भी कोऑर्डिनेट फाइंड आउट हुआ है, हमने दो कोड्स निकाले, एक है आपके पास ए और जो सेकंड कोड है वो आपके पास क्या है, बी। तो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स आपके पास क्या होता है, बी प्लस जो भी आपके पास लेटस रेक्टम होगी बाय फोर। सो वाई आपके पास क्या फॉर्म करेगा, b plus L by four. B की वैल्यू मेरे पास क्या है, जो कोड हमने यहाँ फाइंड आउट किया है उसकी वैल्यू मेरे पास है u square sine square alpha by two g. Latus rectum हमारे पास क्या है, one by four two u square cos square alpha by g. यहाँ से आपके पास क्या आ गया, u square by two g मैंने कॉमन ले लिया, sine square alpha plus cos square alpha, और ये आपके पास क्या फॉर्म करता है, one. So u square by two g, ये मेरे पास क्या आ गई, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। ठीक है, बाकी आर्टिकल हम कल करेंगे।